Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एम्स के लिए BSc nursing, बीएससी पैरामेडिकल और नर्सिंग पोस्ट बेसिक के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। mbbs के अलावा ये तीन टाइप के कोर्सेज एम्स द्वारा करवाए जाते हैं। तो इस वीडियो में आज हम ये जानेंगे कि इसका registration कैसे करना है, कितने स्टेप्स में ये registration करना है, कितनी सीटें हैं, कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं और क्या इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, fees कितनी रहेगी, कितनी सीटें रहेंगी और इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में भी इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो इसकी जो वेबसाइट है वो AIIMS exams dot A C dot in है। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो इसमें एकेडमिक कोर्सेज का आपको यहाँ पर टैब मिलेगा। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर नर्सिंग ऑप्शन में बीएससी ऑनर्स का यहाँ ऑप्शन मिलेगा और बीएससी पोस्ट बेसिक का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर पैरामेडिकल कोर्सेज का भी यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है। किसी एक पर हम क्लिक कर लेते हैं, बीएससी ऑनर्स नर्सिंग पर क्लिक करेंगे या तीनों में किसी पर भी क्लिक करेंगे तो एक ही लिंक पर हम यहाँ पर पहुँच जाएँगे। यहाँ पर हमने प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करेंगे इन तीनों कोर्सेज के लिए ये जो इसकी वेबसाइट है इस पर यहाँ हम इस प्रकार का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें तीन स्टेप में ये फॉर्म अप्लाई होता है। सबसे पहले बेसिक registration होता है इन तीनों कोर्सेज के लिए। बेसिक registration करने के बाद में इसमें कोड जनरेट होते हैं और फाइनल registration होता है। बेसिक registration में आपकी पर्सनल डिटेल्स वगैरह फिल की जाती है, फोटो, सिग्नेचर और लेफ्ट थंब इसमें आपको अपलोड करने होते हैं और इसके बाद में कोड जनरेट करना होता है और कोड जनरेट करने के बाद फाइनल registration करना होता है। फाइनल registration के अंदर सिटी ऑफ चॉइस पेमेंट करने के बाद आप फाइनल registration कर सकते हैं इसमें। तो ये आपका registration इसमें कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर इसमें अलग-अलग टेप दिए गए हैं, नोटिफिकेशन दिया गया है, बीएससी पोस्ट प्रोस्पेक्ट्स दिया गया है। हालाँकि ये प्रोस्पेक्ट्स नई साल का अभी जारी नहीं किया गया, अभी जल्द ही एक दो दिन में ये जारी हो जाएगा। तो, तो ये 2023 का प्रोस्पेक्ट है, कंडीशन सेम ही है इसमें। और इसमें आपको registration करना है तो registration और लॉगिन का ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा यहाँ आपको। अब इसमें एक बार हम इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। तो ये तीनों कोर्सेज के लिए यानी BSc honours nursing, BSc nursing post basic और बीएससी पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए इसमें पीजी के लिए भी शेड्यूल दे रखा है, लेकिन हम यहाँ यूजी की ही बात करेंगे अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए। तो इनकी starting date fifth of March 24 को स्टार्ट हो चुकी है और लास्ट डेट बेसिक registration के लिए 4 अप्रैल 24 है। मैंने आपको पहले बता दिया कि ये registration तीन स्टेप में पूरा होता है। तो सबसे पहले आपको बेसिक registration करना है जिसकी लास्ट डेट फोर्थ अप्रैल 24 है। इसके बाद कोड जनरेट करना है जिसकी लास्ट डेट रहेगी वो ट्वेल्थ अप्रैल 24 रहेगी और फाइनल registration की भी जो लास्ट डेट है वो ट्वेल्थ अप्रैल 24 शाम पांच बजे तक है। तो ये तीन स्टेप में फॉर्म आप कंप्लीट कर सकते हैं। एक बार हम इसका प्रोस्पेक्ट देख लेते हैं। तो प्रोस्पेक्ट 2023 का है, इसमें हालाँकि ज्यादा चेंजेस नहीं होंगे। इसमें कौन से एम्स में कौन सा course करवाया जाता है ये सारे इसमें दिए गए हैं।
इसके बाद में जो fees है इसके application form की, जनरल अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए टू थाउजेंड रुपीज fees है इसमें, और ओबीसी एनसीएल के लिए भी टू थाउजेंड रुपीज fees है। एससी एसटी ईडब्ल्यूएस और पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स के लिए तो कोई fees नहीं है, लेकिन एससी एसटी ईडब्ल्यूएस के लिए one thousand six hundred rupees application fees है फॉर्म फिलिंग के लिए। अब इसमें seat मैट्रिक्स आप देख सकते हैं, ये इस प्रकार से सीटें हैं। टोटल सीट्स इसमें बीएससी पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए 265 हैं, इसमें अलग-अलग कोर्सेज हैं। मैं आपको बता दूं कि जो ये तीन course होते हैं, इसमें सबसे पहले बीएससी ऑनर्स नर्सिंग होता है, तो ये course सिर्फ फीमेल कैंडिडेट के लिए है, लेकिन जो बीएससी पैरामेडिकल course है ये मेल और फीमेल दोनों के लिए है, दोनों कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और हर एक course की इतनी सारी सीटें कैटेगरी वाइज दे रखी हैं, इसको आप डिटेल में देख सकते हैं। और आप इसमें ये डिसाइड कर लें कि आपको कौन सा course करना है, कौन से एम्स में कौन सा course है और कौन सा course आपको करना है, तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। ये बीएससी पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए seat मैट्रिक्स है। इसके बाद BSc honours nursing only female candidate eligible है इसके लिए। 14 एम्स में ये course करवाया जाता है, 966 सीट्स अवेलेबल हैं इसमें। इस साल seat और भी बढ़ सकती हैं इसमें। और बीएससी पोस्ट बेसिक के लिए भी इसमें 50 सीट्स हैं, इसमें डिपार्टमेंटली seat भी होती है बीएससी पोस्ट बेसिक के लिए। अब इसमें हम बात करेंगे इसका ड्यूरेशन, तो हर एक course का जो ड्यूरेशन है वो यहाँ पर दिया गया है, कौन सा course कितने साल का है, तो ये आप इसमें देख सकते हैं course का ड्यूरेशन इसमें। इसके बाद में जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है मार्क्स की वो क्या है, तो बीएससी ऑनर्स नर्सिंग के लिए टेन प्लस टू पास होना चाहिए। इसमें इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी सब्जेक्ट से पास हुआ होना चाहिए। इसमें जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को 55% मिनिमम मार्क्स एग्रीगेट होना चाहिए। एग्रीगेट का मतलब इन चारों सब्जेक्ट का टोटल 55% मार्क्स होना चाहिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। 50% होना चाहिए एससी, एसटी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए। इसी प्रकार से बाकी एम्स न्यू दिल्ली में कौन-कौन से course हैं, उनके लिए क्या कंडीशन है, ये आप इसमें देख सकते हैं। एम्स वाइज आप इसमें चेक कर सकते हैं कौन से एम्स में कौन से course में क्या रिक्वायरमेंट है, एजुकेशनल रिक्वायरमेंट क्या है, मिनिमम मार्क्स कितना चाहिए, ये आप इसमें पूरा देख सकते हैं। अब इसमें आगे हम बात करते हैं कि BSc nursing पोस्ट बेसिक के लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो इसमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए और डिप्लोमा होना चाहिए जीएनएम में, जीएनएम में डिप्लोमा होना चाहिए, ये कंडीशन इसमें रखी गई है। जो एंट्रेंस टेस्ट होगा वो इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में होगा BSc nursing के लिए। जो BSc nursing के लिए सेंटर्स हैं इसमें इन इन सेंटर्स में गुवाहाटी, पटना, रायपुर, चंडीगढ़, दिल्ली, इसके बाद बेंगलोर, त्रिवेंद्रपुरम, मुंबई, भोपाल, भुवनेश्वर, जोधपुर, चेन्नई, देहरादून और कोलकाता, इन सेंटर्स पर BSc nursing का एग्जाम होगा इसमें। इसके बाद में हम बात करते हैं आगे कि इसके जो पेपर पैटर्न के बारे में। तो इसमें देखो फिजिक्स थर्टी मार्क्स का आएगा, केमिस्ट्री थर्टी मार्क्स का आएगा, बायोलॉजी थर्टी मार्क्स का पेपर होगा, जनरल नॉलेज का टेन मार्क्स का पेपर होगा। टोटल इसमें हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा BSc nursing के लिए और इसमें जो ड्यूरेशन है इसका वो टू आवर्स का होगा। एक मैं आपको बता दूं कि जो बीएससी पैरामेडिकल और बीएससी पोस्ट में पोस्ट बेसिक का एग्जाम है उसका सेंटर दिल्ली एनसीआर रहेगा। बाकी BSc nursing के लिए सेंटर मैंने आपको बता दिए हैं। तो ये टोटल BSc nursing के लिए 200 का पेपर, सॉरी 100 का पेपर होगा टू आवर्स के लिए। इसके बाद बीएससी पैरामेडिकल का जो वन एंड हाफ आवर्स का होगा, इसमें थर्टी क्वेश्चन आएंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और मैथमेटिक्स के course के अकॉर्डिंग। आप कौन सा course चूज कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग इसका पेपर आएगा। अब स्कीम ऑफ मार्किंग की बात करें तो एक जो क्वेश्चन है वो वन मार्क्स का होगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि आपके तीन क्वेश्चन गलत होते हैं तो एक मार्क्स आपका कट जाएगा यहाँ पर और एक करेक्ट आंसर का एक मार्क्स मिलेगा। आपने अगर क्वेश्चन छोड़ दिया है, कोई आंसर नहीं दिया है तो उसका कोई मार्क्स कटेगा भी नहीं तो मिलेगा भी नहीं। बात करें fees के लिए तो fees एम्स की बहुत ही कम है, चार साल के लिए इतनी सारी fees लगती है। बीएससी ऑनर्स नर्सिंग की बात करें तो tuition fees only six hundred rupees लगेगी फोर इयर्स के लिए। इसके अलावा अदर जो चार्जेज हैं BSc nursing के लिए, पोर्ट मनी है नाइन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज रहेगी। हॉस्टल रेंट BSc nursing के लिए फोर हंड्रेड एटी रुपीज होगा। ये सारा का सारा चार साल के लिए है। कासन मनी हंड्रेड रुपीज होगी हॉस्टल के लिए, हॉस्टल सिक्योरिटी वन थाउजेंड रुपीज होगी, यानी कि नए के बराबर fees है एम्स की। स्टाइफंड भी मिलता है इसमें फाइव हंड्रेड रुपीज पर मंथ आपको BSc nursing के लिए मिलेगा। तो ये कंडीशन थी। ये 2023 का प्रोस्पेक्ट है, 2024 का प्रोस्पेक्ट अभी रिलीज नहीं हुआ है। हालांकि इसमें कंडीशनें हैं वो थोड़ी बहुत चेंज होती रहती, हो सकता है सीटें वगैरह कुछ चेंज हो जाए, कुछ एम्स भी और जुड़ जाए इसमें। तो जैसे ही इसका प्रोस्पेक्ट आएगा हम आपको बता देंगे। अब बात करें इसका फॉर्म अप्लाई कैसे करना है, तो मैंने आपको बताया कि अभी ये जो डेट है फोर्थ अप्रैल तक बेसिक registration की है, तो आपको पहले बेसिक registration करना है और इसके बाद कोड जनरेट करके फाइनल registration करना है, वो ट्वेल्थ मार्च ट्वेंटी फोर के बाद स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले हमें बेसिक registration के बारे में देख लेते हैं। इसके बाद में जो कोड जनरेट करना है, फाइनल registration करना है, उसके बारे में मैं आपको बाद में बता दूंगा। तो सबसे पहले बेसिक registration के लिए आपको साइट वही है, उस साइट पर B S C courses dot AIIMS exam dot A C dot in पर जैसे ही आप विजिट करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर proceed to basic registration form UG courses पर यहाँ क्लिक करेंगे हम। अगर आपने यहाँ पर कोड जनरेट के बाद इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, लेकिन पहले हमने बेसिक registration करना है तो इस पर क्लिक। मैं आपको बता दूँ कि अगर किसी ने पहले बेसिक registration कर रखा है एम्स का, जैसे कि 2023 में कर रखा है, 22 में कर रखा है, 21 में कर रखा है, 20 में कर रखा है, 19 से ये बेसिक registration स्टार्ट हो गए थे, तो ये चार पांच साल पहले भी अगर किसी ने बेसिक registration कर रखा है तो उसको दोबारा से बेसिक registration करने की जरूरत नहीं है। उनको डायरेक्ट फाइनल registration करना है, कोड जनरेट करना है और फाइनल registration करना है। अगर आपने नहीं किया है तो प्रोसीड टू बेसिक registration पर क्लिक करना है यहाँ पर। तो इस तरफ जो एप्लीकेंट लॉगिन जोन दे रखा है उसमें अगर आपने ऑलरेडी कर रखा है, पहले दो तीन साल पहले भी कर रखा है, इस साल भी कर दिया, तो registration आईडी पासवर्ड डाल करके यहाँ लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपकी वो सारी डिटेल आ जाएगी। अगर आपने दो साल पहले भी यहाँ registration कर रखा है तो दोबारा बेसिक registration करने की जरूरत नहीं है इसमें। अगर आप भूल गए हैं registration आईडी पासवर्ड वगैरह भूल गए हैं तो फॉरगेट your login detail पर यहाँ क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे registration आईडी आपके पास नहीं है तो डेट ऑफ बर्थ देना है, मोबाइल नंबर देना है, ईमेल आईडी देना है और कैप्चा देना है, सबमिट करना है। तो आपके ईमेल पर registration आईडी और पासवर्ड मिल जाएंगे। जैसे ही registration आईडी और पासवर्ड मिल जाएंगे फिर आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करके आप यहाँ पूरी डिटेल्स आपकी यहाँ पर चेक कर सकते हैं लॉगिन करने के बाद। अगर आप फर्स्ट बार कर रहे हैं, इस साल पहली बार एम्स के लिए registration कर रहे हैं तो click here for new basic registration पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इस प्रकार का ऑप्शन आएगा, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। ये तीन प्रकार के फॉर्म है, ये मैंने आपको बता दिया है। पहले आपको बेसिक registration करना, फाइनल registration करना, ये डिटेल दी गई है। यहाँ आपको इसमें पूरी डिटेल फिल करनी है। ये डिटेल फिल करने के बाद में यहाँ पर डिक्लेरेशन पर चेक बॉक्स पर चेक करके generate registration ID and password पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे ये आपका स्टेप कंप्लीट हो जाएगा और आपको registration आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा आपके मेल पर। ओके करेंगे। ओके करने के बाद में आप फिर से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए वही टैब पर आपको फिर से जाना है। यहाँ पर आप, यहाँ पर लॉगिन करना है, आपको registration आईडी डालना है, पासवर्ड डालना है, इंटर कैप्चा डाल करके लॉगिन करना है। तो जैसे ही लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद आप इस स्टेप पर आ जाएंगे। यहाँ फोटो, सिग्नेचर और लेफ्ट थंब यहाँ पर आपको अपलोड करना है। तो फोटो अपलोड करनी है, यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करना है और यहाँ पर लेफ्ट थंब अपलोड करना है। फोटो आपकी व्हाइट बैकग्राउंड में होनी चाहिए, छह महीने ज्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, फेस, ईयर सब कुछ आपका क्लियर विजिबल होना चाहिए। लेफ्ट थंब इंप्रेस करना है इस प्रकार से और सिग्नेचर है वो रनिंग हैंड में लिखना है, कैपिटल लेटर में सिग्नेचर कभी नहीं करना है। ये जो आपको सिग्नेचर करना है या लेफ्ट थंब लगाना है तो ये ब्लू एंड ब्लैक इंक से आप लगा सकते हैं। तो ये सारी कंप्लीट करके आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका बेसिक registration स्टेप कंप्लीट हो चुका है। जैसे ही कंप्लीट हो गया है, यहाँ प्रिंट का ऑप्शन आएगा, ये डिटेल आप प्रिंट करके रख लें। फिर भी अगर आपको कुछ डिटेल्स एडिट करना है तो माई पेज पर क्लिक करेंगे। माई पेज पर क्लिक करने के बाद में आप फिर से उस डिटेल पर पहुंच जाएंगे, एडिट के ऑप्शन पर पहुंच जाएंगे, वहां से आप इसको एडिट भी कर सकते हैं।
तो इस प्रकार से आप इसको प्रिंट करके रख लें और 12 मार्च के बाद आप कोड जनरेट करके फाइनल registration कर दें। फाइनल registration में fees का पेमेंट होगा, एजुकेशनल डिटेल्स फिल की, क्वालिफिकेशन डिटेल्स फिल की जाएगी आपकी और एग्जाम सिटी आपको कौन सा लेना है, एग्जाम सेंटर आपको फिल करना है, तो ये कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जानकारी थी एम्स से BSc nursing, पैरामेडिकल और पोस्ट बेसिक तीनों कोर्सेज के लिए। बाकी जानकारी जैसे ही मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगी नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।